कैसे हो दोस्तों, सॉफ्टवेयर सॉल्यूशन में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों अगर आप चैनल पे नए हैं, अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और नोटिफिकेशन आइकॉन पे क्लिक कर लीजिए। दोस्तों मार्केट में काफी सारे कंपनी है जो aeps सर्विसेज दे रही है और हर कंपनी का अपना अलग अलग कमीशन प्लान होता है और ट्रांजैक्शन स्लैब होता है। तो इन्हीं कंपनी का aeps कमीशन प्लान का कंपेरिजन करके मैं आपको बताता हूँ। तो ऐसे ही मैंने बहुत सारे कंपनीज के वीडियोज मैंने बनाया है, अगर वो वीडियोज आपको देखने हैं तो ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक दे के रखी है, आप लिंक पे जाके पिछले सारे वीडियोस आप देख सकते हैं। तो उसी तरीके से आज मैं दो और कंपनी के aeps कमीशन प्लान का कंपैरिजन करने वाला हूं। तो पहली कंपनी का नाम है Payworld और दूसरी कंपनी का नाम है bankit. चलो इनके retailer I D and services charges के बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों अगर आपको Payworld का रिटेलर पोर्टल लेना है तो यहाँ पे आपको रिटेलर पोर्टल फ्री में मिलेगा, लेकिन आपको सर्विसेज यूज करनी है तो हर सर्विसेज का आपको कुछ ना कुछ चार्जेस देना होगा। तो रिटेलर पोर्टल साइन अप करने की लिंक ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देख के रखी है, लिंक पे जाके आप फ्री में Payworld का रिटेलर साइन अप कर सकते हैं। अगर आपको bankit का रिटेलर पोर्टल लेना है तो यहाँ पे आपको सर्विस एक्टिवेशन के लिए और आईडी लेने के लिए आपको चार्जेस देने होंगे। तो दोस्तों बिना भूले भटके हम आते हैं हमारे मेन मुद्दे पे। तो हमारा मेन मुद्दा है कमीशन। देखते हैं कि कौन कितना तगड़ा कमीशन aeps पे देने वाला है, Payworld ज्यादा कमीशन देने वाला है या फिर bankit aeps पे ज्यादा कमीशन देने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं कंपेयर करने वाला हूँ Payworld के aeps ट्रांजैक्शन स्लैब को bankit के aeps ट्रांजैक्शन स्लैब से। दोस्तों अगर आप चैनल पे नए हैं, अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और नोटिफिकेशन आइकॉन पे क्लिक कर लीजिए। तो पहला स्लैब है सौ रुपए से फोर डबल नाइन तक का। ये स्लैब में Payworld आपको पॉइंट थर्टी पैसा पर ट्रांजैक्शन कमीशन देगा और bankit आपको one rupees per transaction commission देगा। लेकिन दोस्तों bankit में एक रुपए से वन डबल नाइन के बीच में अगर आप ट्रांजैक्शन करोगे तो आपको कोई कमीशन नहीं मिलेगा। तो bankit आपको दो सौ रुपए के ऊपर के ट्रांजैक्शन पे ही कमीशन प्रोवाइड करेगा। अगला स्लैब है पांच सौ से ट्रिपल नाइन तक का। ये स्लैब में Payworld आपको एक रुपया दस पैसा कमीशन देगा और bankit आपको एक रुपया पर ट्रांजैक्शन कमीशन देगा। तो यहाँ पे Payworld आपको दस पैसा ज्यादा दे रहा है। अगला स्लैब है हजार रुपए से वन फोर डबल नाइन तक का। ये स्लैब में Payworld आपको दो रुपया पर ट्रांजैक्शन कमीशन दे रहा है, लेकिन bankit आपको यहाँ पे तीन रुपया पर ट्रांजैक्शन कमीशन देगा, यानी कि bankit यहाँ पे एक रुपया ज्यादा दे रहा है। अगला स्लैब है डेढ़ हजार से वन ट्रिपल नाइन तक का। इसमें Payworld आपको four rupees per transaction commission दे रहा है और bankit आपको यहाँ पे तीन रुपया पर ट्रांजैक्शन कमीशन दे रहा है। तो यहाँ पे Payworld आपको एक रुपया ज्यादा देगा। अगला स्लैब है दो हजार से टू फोर डबल नाइन तक का। इस पे Payworld आपको पांच रुपया पर ट्रांजैक्शन कमीशन देगा और bankit आपको पांच रुपया पर ट्रांजैक्शन कमीशन देगा, यानी कि यहाँ पे दोनों का कमीशन सेम है। अगला स्लैब है ढाई हजार से टू ट्रिपल नाइन तक का। इस पे Payworld आपको six rupees per transaction commission देगा। और bankit की बात करें तो यहाँ पे आपको five rupees per transaction commission मिलेगा, यानी कि यहाँ पे एक रुपया Payworld ज्यादा दे रहा है। अगला स्लैब है तीन हजार से सेवन ट्रिपल नाइन तक का। इस पे Payworld आपको seven rupees per transaction commission देगा और bankit आपको यहाँ पे दस रुपया पर ट्रांजैक्शन कमीशन दे रहा है। आखिर का स्लैब है आठ हजार से दस हजार तक का। यहाँ पे दोनों कंपनी का aeps commission same है, यानी कि यहाँ पे दोनों कंपनी में आपको फ्लैट दस रुपए पर ट्रांजैक्शन कमीशन मिलेगा। तो दोस्तों ये था दोनों कंपनी का aeps commission plan. दोनों कंपनी में से आपको कौन से कंपनी का aeps commission plan आपको अच्छा लगा ये आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर एवरेज के हिसाब से भी देखें तो यहाँ पे कहीं ना कहीं दोनों का कमीशन सेम है, थोड़ा उन्नीस बीस का फर्क रहेगा लेकिन ऑलमोस्ट कमीशन सेम रहेगा। फिर भी आप यहाँ पे बताइएगा कि आपको कौन सा कमीशन अच्छा लगा और कौन सी कंपनी से आपको जुड़ना अच्छा लगेगा। दोनों कंपनी का रिटेलर पोर्टल लेने की लिंक ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। लिंक पे जाके आप अपना रिटेलर आईडी वहाँ से क्रिएट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको aeps ट्रांजैक्शन करने के लिए सस्ते में फिंगरप्रिंट डिवाइस की अगर रिक्वायरमेंट है तो डिवाइस परचेस करने की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नीचे दी गई है। लिंक पे क्लिक कीजिए, वहां से आप डिवाइस सस्ते में परचेस कर सकते हैं। और फायदे वाली बात यह है कि एक साल के लिए आपको आरडी सर्विसेज फ्री में मिलेगी। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, मिलते अगले नए अपडेट के साथ। तब तक आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन आइकॉन पे क्लिक कर लीजिएगा।